हेलो गाइस, इस वीडियो में हम जानेंगे thes ka english meaning क्या होता है। thes ka english meaning होता है पोक, prod, किक और हर्ट। इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, I didn't mean to hurt your feelings. यहाँ हर्ट का मतलब है ठेस। उदाहरण, मैं तुम्हारे भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता था। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.